दोस्तों, Term Insurance इसके बारे में आपने कभी ना कभी कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा। दरअसल दोस्तों, Term Insurance एक असली सुरक्षा जीवन बीमा प्लान है जो पॉलिसी की अवधि के दौरान पॉलिसी होल्डर की अकाल मृत्यु के जोखिम को कवर करता है या किसी अनहोनी की स्थिति में आपके परिवार को आर्थिक यानी फाइनेंशियल सुरक्षा प्रदान करता है। वैसे देखा जाए तो इसमें प्लान की मैच्योरिटी पर पॉलिसी होल्डर को कोई रकम नहीं मिलती है, बल्कि आपके द्वारा खरीदे गए Term Insurance प्लान के आधार पर पॉलिसी अवधि के दौरान आपके अचानक मृत्यु की स्थिति में आपके परिवार को सम एश्योर्ड यानी बीमित राशि मिलती है, ताकि आपकी गैर मौजूदगी में आपके परिजनों को आर्थिक कठिनाइयों का सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों, अब सवाल ये आता है कि पॉलिसी होल्डर की अकाल मृत्यु होने पर जो सम एश्योर्ड उसके परिजनों को मिलता है वो उन्हें कैसे लेना चाहिए? एकमुश्त यानी पूरा सम एश्योर्ड एक बारी में या फिर इंस्टॉलमेंट्स में? आपको बता दें, ज़्यादातर लोग लमसम मोड का ही चुनाव करते हैं, बिना ये जाने कि उनका ये बिना सोचे समझे लिया गया डिसीजन आगे चलकर उनके परिवार के लिए कितना हानिकारक हो सकता है। दरअसल दोस्तों, इसका डिसीजन आपको आपके जीवन साथी की फाइनेंशियल समझ के हिसाब से लेना चाहिए। अगर वो पैसे से डील करने में सक्षम हैं तो आप बेझिझक लमसम मोड का चुनाव कर सकते हैं, वरना हो सकता है उन्हें जब इकट्ठा पैसा मिले तो उस समय कोई उन्हें बेवकूफ़ बनाकर पैसे ले जाए या फिर कोई डरा करके पैसे ले जाए, और तो और समझ ना होने की वजह से पैसे गलत जगह पर खर्च हो जाएं। इसके अलावा जब सारे घर परिवार, रिश्तेदार या फिर जान पहचान वाले लोगों को मालूम होगा कि आपके Nominee को इकट्ठा पैसा मिला है तो वो किसी ना किसी रीज़न से पैसे मांगने आ सकते हैं। सबका अपना अलग-अलग रीज़न हो सकता है, कोई बिजनेस स्टार्ट करने के लिए तो कोई शादी के लिए या तो कोई फिर घर बनाने के लिए पैसे मांगने आ सकता है। और हम इंसान ज़्यादातर डिसीजंस इमोशन पर ही लेते हैं, खास करके महिलाएं। यदि आपकी जीवन साथी एक बड़ी राशि को संभालने में सक्षम नहीं है तो आपको रेगुलर इनकम मोड का ही चुनाव करना चाहिए, क्योंकि ये बात तो आप भी भली भांति जानते ही होंगे कि एक दो साल में जिम्मेदारी और वक्त सब कुछ सिखा देता है। और वैसे भी आपके ना रहने पर इकट्ठा अमाउंट मिलने पर जो उनकी जान और माल का डर उनको रहेगा, ऐसा कर आप उन्हें काफ़ी हद तक उस डर से भी बचा सकते हैं। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर बात समझ आई हो तो आप मेरे चैनल ShortNcrisp को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब जल्द मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में ऐसे ही कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।